क्लास सेवन्थ का गणित बुक है Bihar board का, और इसमें हम जानेंगे प्रश्नावली 1.2। और इस वीडियो में ये पूरा सवाल, इसमें टोटल टोटल आपका सवाल चौदह चौदह सवाल है और इस वीडियो में सारा सवाल सॉल्व करेंगे। लास्ट तक देखिए, लाइक कर लीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि अगली वीडियो आपसे मिस ना हो। प्रश्नावली 1.2 में क्या है, गुना कीजिए और इन सबको गुना करना है। चलिए गुना करके आपको बताते हैं। देखिए ये आपका सवाल सॉल्व कर लिया गया है ताकि आपको सिर्फ समझाने में कम से कम आपका समय हम ले सकें। देखिए 225 में माइनस चार को गुना करेंगे तो 900 आएगा। देखिए ऐसे आप गुना कर सकते हैं, आपको सिखा देते हैं। पाँच चौक बीस का जीरो बाकी दो ध्यान रखेंगे, दो चौक आठ और आठ दो दस, दस का जीरो फिर बाकी एक, दो चौक आठ और बाकी वाला एक जोड़ देंगे नौ। यहाँ माइनस है, यहाँ कुछ नहीं तो प्लस, प्लस गुना माइनस माइनस, ठीक है। चार सौ पाँच में पाँच को गुना कीजिए तो सबसे पहले माइनस को माइनस से गुना करेंगे प्लस हो जाएगा, और पाँच को पाँच से, देखिए चार सौ पाँच में पाँच से करेंगे, पच्चीस पच्चीस का पाँच बाकी दो, जीरो पंचे जीरो। देखिए गुना करेंगे पच्चीस पच्चीस का पाँच बाकी दो, तो जीरो को पाँच से करेंगे तो जीरो और दो बाकी था उसको जोड़ देंगे, चार पंचे बीस, तो बीस सौ पच्चीस होता है। ये थोड़ा सा निगेटिव आ गया था, तो माइनस माइनस प्लस, ये इसका आंसर। आप अस्सी को माइनस पचास से कीजिए, माइनस को माइनस से करेंगे प्लस, जीरो को जीरो से जीरो। अब यहाँ पर जब जीरो वाला गुना रहे ना सिखाते हैं, दो जीरो है तो दो जीरो लिख दिए और आठ को पाँच से कीजिए, आठ पंचे चालीस, आ गया चार हज़ार। देखिए आगे ग्यारह को पंद्रह से करेंगे तो पंद्रह कम पंद्रह का पाँच बाकी एक, और पंद्रह कम पंद्रह एक सोलह, माइनस है तो माइनस पैंतीस। अब तीनों को गुना करेंगे, कैसे करेंगे, कुछ नहीं, ये जीरो है ना, जीरो यहाँ पर रख देंगे, ठीक है, जीरो रख लिए। अब यहाँ एक बचा तो पैंतीस में एक से गुना करेंगे, पैंतीस ही आएगा, पैंतीस को तीन से गुना करते हैं, पाँच तिया पंद्रह का पाँच बाकी एक, तीन तिया नौ, नौ एक दस। अब माइनस गुना माइनस क्या होगा, प्लस। किसी संख्या को आपको पता है जीरो से गुना करते हैं तो जीरो आता है, बिल्कुल सही है। चलिए आगे आपका है डी नंबर में ग्यारह को पंद्रह से गुना करेंगे तो ग्यारह पचे पचपन का पाँच बाकी पाँच, ग्यारह का में ग्यारह पाँच सोलह, माइनस था यहाँ कुछ नहीं तो प्लस, तो माइनस गुना प्लस माइनस। तीन को पैंतीस से करेंगे, देखिए जीरो है यहाँ पर जीरो, ये तो हो गया। चलिए आते हैं अब एफ का हो गया, अब जी नंबर सवाल में आते हैं। जी नंबर सवाल आपका है माइनस चार गुना माइनस चार गुना माइनस चार गुना माइनस चार है, कुछ नहीं करना, गुना करना कैसे, चार चौक सोलह, सोलह चौक चौंसठ और चौंसठ को चार से करेंगे तो चौंसठ चौक दो सौ छप्पन। अब यहाँ देखिए माइनस गुना माइनस प्लस, प्लस गुना माइनस माइनस और माइनस गुना माइनस प्लस, तो दो सौ छप्पन हो गया। दो को ही दो से करेंगे, दो दूना चार, चार को दो से करेंगे आठ, आठ लिखे, माइनस को माइनस से प्लस और प्लस को माइनस से माइनस हो गया। चलिए अब देखिए अगला आई का सवाल है, इसको गुना करना है, तो इसको कैसे गुना करेंगे, तो दोनों दो पक्ष को अलग कर लीजिए। देखिए बीस को पंद्रह से करेंगे तो पंद्रह को बीस से करेंगे ना, यहाँ पर आपको सिखाते हैं। देखिए पंद्रह गुना बीस एक तरफ, ये दोनों को माइनस में है और माइनस में, फिर गुना पच्चीस को पाँच से, पच्चीस गुना पाँच, दोनों माइनस में माइनस में। तो देखिए ये जीरो को रख लेंगे, पंद्रह दूना तीस, माइनस गुना माइनस प्लस तीन सौ हुआ, फिर गुना यहाँ माइनस गुना माइनस प्लस, पच्चीस पच्चीस बाकी दो, दो पंचे दस, दो बारह, एक सौ पच्चीस को अब तीन से करेंगे तो प्लस गुना प्लस प्लस ही होता है। अब यहाँ दो जीरो है तो दो जीरो को रख लेंगे। अब एक सौ पच्चीस को तीन से करेंगे तो तीन सौ पचहत्तर होता है, तीन सौ पचहत्तर आया, सैंतीस इतना आया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, ध्यान से आप सीखिए और दोबारा देखिए अगर समझ में नहीं आया तो। निम्नलिखित में सत्य और असत्य को चुनना है। अब अठारह गुना माइनस दो, माइनस दो गुना अठारह, सही बात है क्योंकि गुना उल्टा कीजिए या सीधा दो में अठारह से कीजिए या अठारह में दो से कीजिए तो एक ही अंक आएगा, सत्य होगा। अब माइनस अड़तीस को एक से गुना करेंगे तो अड़तीस कभी नहीं आएगा, माइनस अड़तीस आएगा, ये असत्य है। माइनस बीस को माइनस पाँच से गुना करेंगे या माइनस पाँच को माइनस बीस से गुना करेंगे तो वही अंक आएगा, सत्य होगा। तैंतालीस को जीरो से गुना करेंगे तो जीरो ना आना चाहिए, लेकिन यहाँ पर तैंतालीस दिया हुआ है, तैंतालीस असत्य होगा। एक को माइनस चार सौ पच्चीस से गुना करेंगे तो माइनस चार सौ पच्चीस ना आएगा, तो ये सत्य हुआ। माइनस एक को पच्चीस से गुना करेंगे तो बताइए पच्चीस आएगा, माइनस माइनस पच्चीस ना आएगा। आगे आप ध्यान दीजिए, आगे आपका सात नंबर है, माइनस दो गुना माइनस बारह गुना चौबीस। अब यहाँ पर देखिए समझना आपको, गुना में हमेशा सत्य होता है। माइनस दो को बारह से गुना करेंगे फिर चौबीस को गुना करेंगे, फिर वही काम है, माइनस दो है, अब यहाँ माइनस दो ब्रैकेट में था और यहाँ ब्रैकेट से बाहर कर दिया, देखिए बाहर कर दिया यहाँ पर, यहाँ पर देखिए यहाँ अंदर है और यहाँ देखिए बाहर, और यहाँ पर देखिए बारह इधर है और यहाँ पर शुरू में कर दिया, चौबीस बाहर था चौबीस को अंदर, तो ये दोनों को गुना करेंगे। अब ऐसे आप समझिए, दो को तीन गुना चार से कीजिए या चार गुना तीन गुना दो कीजिए। देखिए दो तिया छः चौक चौबीस, चार तिया बारह दूना चौबीस, तो बराबर गुना उल्टा सीधा कैसे भी करेंगे बराबर आएगा, तो ये सत्य हुआ। माइनस पाँच दो प्लस तीन, तो माइनस पाँच को बाहर कर दिया, दो प्लस तीन पाँच होता है और ये पाँच को पाँच से गुना करेंगे तो पच्चीस आएगा। यहाँ पर देखिए माइनस पाँच गुना दो तो माइनस पाँच गुना दो माइनस दस और माइनस पाँच गुना दस तो माइनस पंद्रह, माइनस पाँच गुना तीन माइनस पंद्रह, माइनस दस और माइनस पंद्रह को जोड़ेंगे तो कितना होगा, माइनस पच्चीस होगा, दोनों बराबर है तो सत्य, ये माइनस है तो माइनस हुआ, सत्य हुआ। चलिए आपका अगला जो है, निम्नलिखित के सामने उसके उचित गुण को लिखिए। अब 25 गुना आठ प्लस दो है, आठ प्लस दो ब्रैकेट में है, यहाँ पर देखिए मात्र तीन अंक है और यहाँ पर विस्तार कर दिया गया है, तो विस्तार करता है कौन में, वितरण में बांट दिया है ना, 25 को पहले आठ से गुना कर दिया, फिर 25 को दो से गुना कर दिया, तो ये हो गया वितरण। क्रम विनिमय, क्रम विनिमय में क्या होता है, क्रम से होता है, जैसे आठ को चार से किया, यहाँ चार को आठ से कर दिया, तो ये हो गया क्रम विनिमय, फर्स्ट चैप्टर में आपको बताए थे। यहाँ पर देखिए इसको सहचर्य बोलते हैं, गुना। सहचर्य में क्या होता है, किसी भी संख्या, तीन संख्या को लीजिए, उसको अंदर बाहर करके कैसे भी गुना, बीस तीस चालीस को गुना कीजिए या बीस तीस चालीस को ब्रैकेट करके गुना कीजिए, गुना वही आएगा। ये सहचर। संवर्ग में क्या करना है, यहाँ पर देखिए दो गुना माइनस दस कीजिए तो माइनस माइनस प्लस हो गया, बीस आ गया। पाँच में माइनस एक से गुना किए तत्समक है, तत्समक क्यों, क्योंकि किसी संख्या में एक से गुना करने पर वही संख्या आता है, तो ये तत्समक हो गया। तो इस प्रकार से आपका तीन तक सवाल सॉल्व हो गया। चलिए सवाल नंबर फोर में चलते हैं, लाइक कर दीजिए आप। अब देखिए आपका चौथा सवाल जो है वो क्या कहता है। चौथा सवाल आपका है सत्यापित करें, बयालीस गुना माइनस पाँच और माइनस पाँच गुना बयालीस, दोनों को गुना कीजिएगा दो सौ दस, ये दोनों को गुना कीजिएगा दो सौ दस। अब पच्चीस अट्ठाईस प्लस दो है, अट्ठाईस प्लस दो तीस हुआ, अब पच्चीस को तीस से कहिए सात सौ पचास। अब यहाँ पर बांट दिया है पच्चीस गुना अट्ठाईस, फिर पच्चीस गुना दो, दोनों को गुना करके जोड़ दीजिए सात सौ पचास बराबर है, तो ये सत्यापित दोनों तरफ बराबर मान आना चाहिए। ये दोनों को गुना कीजिए फिर इससे गुना कीजिए, तो छः और साठ और पचास को किए तीन हज़ार, इधर सत्तर है, दोनों को गुना करेंगे दो लाख दस हज़ार। पचास है, साठ गुना सत्तर है, तो पचास को साठ और सत्तर से गुना करेंगे फिर वही आया, देखिए आया ना बराबर, तो सही है। चौबीस को पाँच गुना दस से करेंगे, पाँच गुना दस, पाँच गुना दो दस, चौबीस गुना दस दो सौ चालीस। अब चौबीस गुना पाँच यहाँ दो है तो दो को पाँच से किए दस, फिर चौबीस से कर देंगे दो सौ चालीस, तो दोनों बराबर है। अब अगला सवाल आपका पाँच नंबर में है, देखिए अगला पाँच नंबर में है, किस पूर्णांक में माइनस एक का गुना करने पर गुणनफल निम्न प्राप्त होता है। मतलब ये माइनस बीस जो है कैसे प्राप्त होगा, किसमें माइनस एक से गुना करेंगे, कुछ नहीं करना है, इस सब में माइनस एक से गुना कर दीजिए वही आ जाएगा। तो बीस में माइनस एक से गुना किए माइनस बीस आया, और माइनस बीस में एक से गुना कीजिएगा ना बीस आ जाएगा। माइनस पैंतालीस में माइनस एक से गुना किए पैंतालीस आया, और पैंतालीस में माइनस एक से गुना कीजिएगा माइनस पैंतालीस आएगा। जीरो में माइनस एक से गुना कीजिएगा तो भी जीरो, और कुछ से गुना कीजिएगा जीरो, इसमें आपको कोई टेंशन नहीं, कुछ से भी गुना कर दीजिए। एक में माइनस एक से गुना करेंगे माइनस एक, और माइनस एक में माइनस एक से गुना करेंगे तो एक। माइनस पचास में एक से माइनस एक से गुना किए तो प्लस पचास आया, प्लस पचास में माइनस एक से गुना करेंगे माइनस पचास आएगा। जो दिया गया है सब में माइनस एक से गुना आपको कर देना है। छः नंबर का सवाल है माइनस चार गुना जीरो बराबर जीरो के आधार पर सत्यापित कीजिए कि दो ऋण पूर्णांकों का गुणनफल धनात्मक पूर्णांक होता है। दो ऋण पूर्णांकों का गुणनफल, तो माइनस चार माइनस पाँच दो ऋण पूर्णांक लिए और दोनों को गुना किए तो माइनस गुना माइनस प्लस चार गुना पाँच बीस, और बीस देखिए धनात्मक पूर्णांक आया, सत्यापित हो गया। चलिए पूरा हल्का है, भाषा दे करके फंसाने की कोशिश की गई है, आप ध्यान से समझिएगा तो कुछ नहीं है। देखिए सरल कीजिए विभिन्न गुणों का उपयोग करते हुए, माइनस सात गुना पाँच प्लस माइनस सात गुना ग्यारह है तो सात पच्चीस माइनस पैंतीस, सात गुना ग्यारह माइनस सतहत्तर, दोनों माइनस में है जोड़ दिए, सात पाँच बारह, सात तीन दस ग्यारह माइनस ग्यारह आया तो ये हमारा सही हुआ। छः सौ पचहत्तर में माइनस पाँच से गुना किए माइनस पाँच यहाँ छः सौ पचहत्तर, फिर देखिए माइनस यहाँ पर सवाल जो है आपका सात नंबर का, यहाँ पर सीखिए छः सौ पचहत्तर को माइनस पाँच से गुना करेंगे, फिर पाँच को माइनस छः सौ पचहत्तर से गुना करेंगे। अब यहाँ ये माइनस जो है ना, माइनस मतलब ये पूरा जो है इस पूरे में से घटेगा, इसको काटिए, आपको समझाते हैं, थोड़ा सा टफ है। छः सौ पचहत्तर को माइनस पाँच से गुना करते हैं तो पच्चे पच्चीस बाकी दो, सात पच्चे पैंतीस, दो सैंतीस बाकी तीन, छः पच्चे तीस, तीन तैंतीस, माइनस में है माइनस लगा दिए, यहाँ देखिए माइनस है ना, माइनस लगा दिए। पाँच को माइनस छः सौ पचहत्तर से गुना कीजिए तो माइनस ही आएगा, माइनस छः सौ पचहत्तर को पाँच से गुना करेंगे तैंतीस सौ पचहत्तर। अब यहाँ पर देखिए माइनस तैंतीस सौ पचहत्तर, माइनस गुना माइनस प्लस तैंतीस सौ पचहत्तर, माइनस प्लस को जोड़ेंगे तो जीरो आएगा। यहाँ भी बनाया हुआ था लेकिन आपको समझा दिए। आठ को गुना करेंगे पचास माइनस चार, पचास माइनस चार छियालीस, छियालीस में आठ से गुना करेंगे तीन सौ अड़सठ। अब यहाँ पर देखिए पाँच गुना सत्ताईस गुना माइनस चार, तो यहाँ पर देखिए पाँच गुना सत्ताईस एक सौ पैंतीस, और माइनस चार से गुना करेंगे माइनस पाँच सौ चालीस, नौ सौ सतासी को अंठानवे से गुना कर दीजिए, नॉर्मल गुना है। माइनस संतावन को माइनस उन्नीस से गुना कीजिए और संतावन जोड़ दीजिए, तो गुना किए इतना आया, संतावन जोड़े ग्यारह सौ चालीस आया। सॉल्व करने के लिए बोला गया था तो हमने सॉल्व किया। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए निम्नलिखित सारणी को पूरा कीजिए। यहाँ पर x का मान इधर और इधर दिया हुआ है। अब पूरा करना, ये ब्लैक पेन से जो है ये हम पूरा किए हैं। अब कैसे किए हैं वो आपको समझना है। देखिए माइनस दो में जीरो से गुना किए जीरो, माइनस तीन में जीरो से गुना किए जीरो, चार में जीरो से गुना किए जीरो, माइनस एक में जीरो से गुना किए जीरो, पाँच में जीरो से गुना किए जीरो। अब माइनस दो में माइनस एक से गुना करेंगे तो दो, माइनस तीन में माइनस एक से गुना करेंगे प्लस तीन, क्योंकि माइनस गुना माइनस प्लस, माइनस चार में माइनस एक से गुना किए माइनस चार, माइनस एक में माइनस एक से गुना किए प्लस एक, और प्लस पाँच में माइनस एक से गुना करेंगे माइनस पाँच, माइनस दो में माइनस दो से गुना करेंगे चार प्लस में, माइनस तीन में माइनस दो से गुना करेंगे माइनस छः, सॉरी प्लस छः, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। माइनस चार में दो से गुना करेंगे आठ प्लस में, माइनस एक में माइनस दो से गुना करेंगे प्लस दो होगा, और पाँच में दो से गुना करेंगे दस, लेकिन माइनस में है तो माइनस दस। इसी प्रकार से दो में तीन से छः, फिर दो में चार से माइनस आठ, दो में माइनस दो में प्लस छः से करेंगे माइनस बारह, फिर तीन में, तो सब गुना है, आपको आराम से गुना कर लेना है। ठीक है, हम आपको पैटर्न समझा दिए, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला। आगे देखिए क्या है, निम्नलिखित में कौन सत्य और असत्य, यहाँ पर भरा हुआ है, आपको समझा देते हैं। देखिए माइनस बीस का योज प्रतिलोम बीस है, तो योज मतलब उल्टा, कि माइनस बीस में अगर या योज प्रतिलोम उल्टा, इसका उल्टा यहाँ माइनस में है तो प्लस में हो गया, क्योंकि दोनों को जोड़ेंगे जीरो हो जाएगा, सत्य है। किसी पूर्णांक का योज प्रतिलोम प्राप्त करने के लिए उसमें शून्य से गुना करना करते हैं, शून्य से गुना नहीं करते हैं, बस कि उसके उल्टे से गुना कर देते हैं।
असत्य हो जाएगा। पाँच का ऋण पूर्णांकों का गुणनफल, पाँच ऋण पूर्णांकों का गुणनफल धन पूर्णांक होता है, पाँच गो ऋण पूर्णांक। अब मतलब कहने का माइनस एक, माइनस एक, माइनस एक, माइनस एक, एक दो तीन चार हुआ, माइनस एक। अब गुना कीजिए, कभी आएगा धन पूर्णांक, माइनस गुना माइनस प्लस, प्लस गुना माइनस माइनस, माइनस गुना माइनस प्लस, अब प्लस गुना माइनस माइनस, माइनस आता है तो ऋण ना आता है, धन कभी नहीं आएगा। सम संख्या में गुना करेंगे ना तब धन आएगा। चार ऋण पूर्णांकों का गुणनफल धन पूर्णांक होता है, सत्य होगा क्योंकि चार, एक दो तीन चार तक गुना कीजिए ना, माइनस गुना माइनस प्लस, प्लस गुना माइनस माइनस और माइनस गुना माइनस प्लस, धन पूर्णांक हो जाता है। आगे आपका दूसरा है ये पांचवा सवाल, माइनस चार में एक से गुना करेंगे माइनस चार होगा, सत्य होगा। माइनस पाँच में जीरो से गुना करेंगे जीरो होगा, ये भी सत्य होगा। चलिए अगला सवाल आपका है दस नंबर, निम्नलिखित में पूर्णांकों के गुना में सही कथनों के आगे सही का निशान लगाइए तथा गलत कथनों के को ठीक करके लिखिए। देखिए प्लस दो और माइनस तीन को गुना करेंगे तो माइनस छः सत्य है, माइनस दो और माइनस दो को गुना करेंगे प्लस चार सत्य है, और माइनस चार को आठ से गुना करेंगे तो कितना होगा, माइनस बत्तीस होगा, लेकिन यहाँ प्लस बत्तीस दिया है तो ये असत्य है, इसको हम सही कर दिए तो देखिए माइनस बत्तीस करके सही किए हैं। चलिए तो आपने दस तक समझा, चार सवाल और है आपको समझाने के लिए। ग्यारह नंबर, ये पहले आप चौथा सवाल समझिए, एक एक सवाल हमने सॉल्व किया है ताकि आपका बहुत कम समय लग सके। प्लस तीन में प्लस चार से गुना करेंगे तो कभी माइनस बारह होगा, नहीं होगा, ये असत्य होगा, असत्य लिखा गया है। प्लस तीन में प्लस चार को गुना करेंगे तब प्लस बारह होगा, ये सत्य है। अब देखिए ग्यारह नंबर, ग्यारह नंबर जो सवाल है वो क्या है, आप ग्यारह नंबर आपको सवाल पहले पढ़ना पड़ेगा। देखिए किसी हिमीकरण मतलब जो ठंडा करता है, ठंडा करने की जो प्रक्रिया में कमरे के तापमान को 40 डिग्री सेल्सियस से 5 डिग्री सेल्सियस प्रति घंटे की दर से कम करने की आवश्यकता है। तापमान अब भी 40 डिग्री सेल्सियस है और एक घंटा में 5 डिग्री सेल्सियस कम होना चाहिए। तो बोल रहा है उस प्रक्रिया के शुरू होने के 10 घंटे बाद कमरे का तापमान क्या होगा। 40 डिग्री सेल्सियस है और एक घंटा में 5 डिग्री कम हो रहा है तो 10 घंटा में कितना होगा, पहले आपको लिख दिए गया यहाँ पर। देखिए कमरे का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस एक घंटे की प्रति दर मतलब 50 डिग्री सेल्सियस, मतलब अब बताइए आप, कमरे का तापमान 40 है और एक घंटा में 5 डिग्री कम करता है और 10 घंटा में कितना करेगा, एक घंटा में 5 तो 10 घंटा में कितना, 50 डिग्री सेल्सियस कम करेगा। तो अब बताइए अभी 40 डिग्री है, अब 50 कम हो जाएगा तो माइनस में ना 10 डिग्री सेल्सियस आ जाएगा, तो 10 घंटे बाद कमरे का तापमान क्या होगा, माइनस दस डिग्री सेल्सियस। चलिए बारह नंबर सवाल समझिए, बारह नंबर बारह नंबर सवाल आपको पढ़ करके समझना पड़ेगा। दस प्रश्नों वाले कक्षा टेस्ट में प्रत्येक सही उत्तर के लिए पाँच अंक मिलता है और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए दो अंक काट दिया जाता है एवं प्रयास नहीं किए गए प्रश्नों के लिए शून्य। मतलब अगर आप प्रश्न सही बनाते हैं तो आपको पाँच नंबर मिलता है, गलत बनाते हैं तो आपका दो नंबर कट जाता है, अगर आप जवाब ही नहीं देते तो आपको एक भी नंबर नहीं मिलता है। अब क्वेश्चन नंबर एक पूछ रहा है, मोहन चार प्रश्न का सही उत्तर देता है। तो मोहन चार प्रश्न का सही उत्तर देता है तो समझ लीजिए एक प्रश्न में पाँच नंबर मिल रहा है ना उसको, और चार प्रश्न का सही उत्तर देता है तो चार पचे कितना हुआ, बीस। मोहन को बीस अंक सही उत्तर से प्राप्त हुआ। अब मोहन छह प्रश्न का गलत उत्तर देता है और गलत उत्तर पर दो अंक करता है, तो छह प्रश्न का गलत उत्तर दिया तो छह गुना दो बारह, बारह क्या होगा इसका नंबर कटेगा, नंबर कटेगा तो बीस में से बारह घटाएंगे उसको आठ नंबर प्राप्त होगा, सॉल्व हो गया। दूसरा समझिए, रेशमा के पाँच सही उत्तर हैं, पाँच सही उत्तर हैं मतलब उसको सही उत्तर पर एक सही उत्तर पर पाँच अंक मिलता है और पाँच को सही है तो पच्चीस पच्चीस नंबर, पच्चीस नंबर उसको मिला, लेकिन उसके द्वारा आ, क्या है, पाँच उत्तर गलत है, पाँच उत्तर, यहाँ पर आप देखिए पाँच उत्तर, पाँच उत्तर गलत है, तो पाँच उत्तर गलत है, एक उत्तर गलत पर दो नंबर कटता है तो पाँच गलत है तो पाँच दूना दस नंबर कटेगा, पच्चीस में दस कटेगा तो कितना पंद्रह बचेगा। तीसरा सवाल है, हीना ने कुल सात प्रश्न हल किया, सात गो प्रश्न हीना हल करती है, उसमें से दो के उत्तर सही है, दो का उत्तर सही है तो दो मतलब दस नंबर इसको मिलेगा, तो दो का उत्तर सही है तो हीना को कितना मिलेगा, दस नंबर मिलेगा। चलिए दस नंबर मिला। अब देखिए, और पाँच के उत्तर गलत हैं तो गलत होने पर दो नंबर कटता है और पाँच गो का गलत है तो पाँच क्या होगा, पाँच दूना दस नंबर घटेगा, तो दस में से दस गया जीरो बचा, हीना को जीरो नंबर आया। सवाल नंबर तेरह है, चलिए पूरा लॉजिकल सवाल है और सेवन क्लास का मैथ अगर आप सॉल्व कर लेते हैं तो एट क्लास का मैथ आपके पास कुछ भी नहीं है, सेवन का थोड़ा सा टफ है। देखिए तेरह नंबर जो सवाल है वो बोल रहा है एक सीमेंट कंपनी को सफ़ेद सीमेंट बेचने पर आठ रुपये प्रति बोरी की दर से, समझ गए, आठ रुपये प्रति बोरी, एक बोरा पर आठ रुपया का लाभ होता है, एक बोरा अगर बेचता है तो उसको आठ रुपया का लाभ होता है। और सलेटी रंग की सीमेंट बेचने पर पाँच रुपया एक बोरी पर उसको घाटा लगता है, पाँच रुपये की हानि होती है। अब क्वेश्चन कर रहा है उसको समझते हैं। क्वेश्चन क्या कर रहा है एक नंबर में, किसी महीने में वह कंपनी सफ़ेद सीमेंट की तीन हज़ार बोरियां बेची है। अब बताइए सफ़ेद सीमेंट पर आठ रुपया का लाभ होता है तो तीन हज़ार बेच दिया तो तीन हज़ार गुना आठ, और सलेटी सीमेंट पाँच हज़ार की बोरियां बेची। अब एक सलेटी सीमेंट पर उसको पाँच रुपया का नुकसान होता है और पाँच हज़ार बोरी बेचती है तो पाँच हज़ार गुना पाँच उनका कितना लाभ हुआ अथवा हानि। चलिए निकालते हैं।
ध्यान से देखिए, अब वो क्या करता है, तीन हज़ार जो है सफ़ेद सीमेंट बेचता है तो उसमें आठ रुपया का लाभ होता है, तो तीन हज़ार गुना आठ, कुल मिलाकर उसको चौबीस हज़ार रुपये का लाभ हुआ। अब पाँच हज़ार सीमेंट सलेटी बोरी बेचती है, सलेटी बोरी सीमेंट की, तो उसमें पाँच रुपये का हानि होता है, तो पच्चीस हज़ार रुपये का नुकसान होगा। चौबीस हज़ार का लाभ, पच्चीस हज़ार की हानि, बताइए क्या होगा, लाभ हुआ या हानि हुआ? तो चौबीस हज़ार में पच्चीस हज़ार घटा देंगे तो कितना, एक हज़ार की हानि होगी। कितना हज़ार की हानि होगी, एक हज़ार की, एक हज़ार की हानि होगी। दूसरा प्रश्न इसी में है, यदि बेची गई सफ़ेद सीमेंट, जो सफ़ेद सीमेंट उसने बेचा, सफ़ेद सीमेंट की बोरियों की संख्या चौंसठ सौ है, अगर चौंसठ सौ सफ़ेद सीमेंट बेचती है तो कंपनी को सलेटी सीमेंट की कितनी बोरियां बेचनी चाहिए ताकि उसे ना तो लाभ हो और ना ही हानि हो। चौंसठ सौ बोरा अगर सफ़ेद सीमेंट का बेचा तो सलेटी सीमेंट की कितनी बोरी बेचना पड़े पड़ेगा उसे ना ही लाभ हो ना ही हानि हो। चलिए ज्ञात करते हैं। देखिए चौंसठ सौ बोरा बेचता है सफ़ेद सीमेंट का, आठ रुपया का लाभ हुआ, गुना किए तो इक्यावन हज़ार दो सौ रुपये का उसको लाभ हुआ। तो अब सलेटी सीमेंट में क्या होता है, एक बोरा पर पाँच रुपये का हानि होता है और टोटल इतना रुपया उसको कमाना है, मतलब इतना ही रुपया नुकसान उसको चाहिए ताकि ना लाभ हो ना हानि हो। तो इक्यावन हज़ार दो में दो सौ में पाँच से अगर भाग कर दें, दो सौ में पाँच से भाग किए कितना, दस हज़ार दो सौ चालीस आया। तो दस हज़ार दो सौ चालीस बोरा सलेटी सीमेंट का अगर वो बेचता है तो ना ही उसे लाभ हुआ होगा और ना ही उसको हानि होगी, समझे। चलिए इस चैप्टर का लास्ट सवाल जो है वो आपको हम बताते हैं। चौदह नंबर सवाल आपका जो है, चौदह नंबर का सवाल आपका बोल रहा है, एक विद्युत कंपनी प्रत्येक रंगीन टीवी पर अस्सी रुपये का लाभ कमाता है। सेम क्वेश्चन है, एक रंगीन टीवी पर अस्सी रुपये का लाभ और प्रत्येक रेफ्रिजरेटर पर साठ रुपये की हानि होती है। रेफ्रिजरेटर पर साठ रुपया नुकसान हुआ, इसमें अस्सी रुपया लाभ हुआ। तो क्वेश्चन क्या कर रहा है, कंपनी पाँच हज़ार रंगीन टीवी और चार हज़ार रेफ्रिजरेटर एक महीने में बेचता है तो कंपनी को कितना लाभ या हानि हुआ। समझिए, उसको रंगीन टीवी बेचने पर अस्सी रुपये का लाभ हुआ तो पाँच हज़ार बेचा, पाँच हज़ार गुना अस्सी तो चार लाख का लाभ हुआ उसको। लेकिन चार हज़ार रेफ्रिजरेटर बेचा और एक रेफ्रिजरेटर पर साठ रुपये की हानि हुई तो कुल मिलाकर दो लाख चालीस हज़ार का उसको घाटा हुआ। चार लाख चालीस, चालीस इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, चालीस लाख का लाभ हुआ और इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, दो लाख चालीस हज़ार का नुकसान हुआ। तो इसमें आठ पंचे चालीस, तीन एक चार, ठीक है, दो लाख चालीस हज़ार का हानि हुआ। बताइए इसमें से इसको घटाएंगे तो उसको लाभ ही होगा, तो उसको क्या हुआ, लाभ हुआ। अब दूसरा क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, दूसरा क्वेश्चन पूछ रहा है, कंपनी द्वारा चार हजार रेफ्रिजरेटर रेफ्रिजरेटर बेचने पर, कंपनी चार हजार रेफ्रिजरेटर बेचता है, पर कंपनी कितना रंगीन टीवी बेचे कि उसे ना लाभ हो और ना ही हानि होगा। चार हजार रेफ्रिजरेटर बेच रहा है तो कितना रंगीन टीवी बेचे कि ना ही लाभ हो और ना ही हानि हो। चलिए समझते हैं। देखिए चार हजार बेचता है कौन सी कंपनी, रेफ्रिजरेटर बेचता है, तो चार हजार रेफ्रिजरेटर पर कंपनी को साठ रुपये की हानि होती है। यहाँ पर मिसमाइंड हुआ है, साठ रुपये की हानि। तो अब चार हजार में साठ से गुना करेंगे, छः चौक चौबीस होगा, चौक चौबीस चार जीरो आ जाएगा, चार जीरो इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, तो दो लाख चालीस हज़ार कंपनी कमाती है। कितना से, दो लाख चालीस हज़ार कंपनी चार हज़ार रेफ्रिजरेटर बेचने पर इतना का घाटा लगता है, हानि होता है। अब कितना रंगीन टीवी बेचे कि ना कि उसे लाभ हो और ना ही उसे हानि हो, तो चार यहाँ पर दो लाख चालीस हज़ार में अस्सी से भाग देंगे। अस्सी से क्यों भाग देंगे, क्योंकि एक रंगीन टीवी बेचने पर अस्सी रुपये का फ़ायदा होता है। तो जीरो जीरो कट गया, आठ तिया चौबीस, तीन हज़ार आया। तीन हज़ार अगर रंगीन टीवी बेचे तो उसे क्या होगा, हानि होगा। यहाँ पर लिखना पड़ेगा तीन हज़ार रंगीन टीवी बेचने पर उसे ना तो लाभ होगा और ना ही हानि होगी। इस प्रकार से आपका ये चैप्टर जो है प्रश्नावली एक पॉइंट दो बहुत बड़ा चैप्टर था, हमने पूरा सवाल सॉल्व किया। लाइक करके आप सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में।